कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के कारण अर्थव्यवस्था को काफी नुकसान हुआ है और भारत की सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में ऐतिहासिक गिरावट दर्ज की गई है। इसके बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने सरकार की नीतियों पर सवाल उठाया और कहा कि नोटबंदी से अर्थव्यवस्था की बर्बादी शुरू हो गई थी। आपको बता दें कि सरकार की ओर से सोमवार को जारी आंकड़े के अनुसार चालू वित्त वर्ष यानी दो हज़ार बीस इक्कीस की अप्रैल जून तिमाही में इकोनॉमी में तेईस पॉइंट नौ परसेंट की अब तक की सबसे बड़ी तिमाही गिरावट आई है। इस दौरान कृषि को छोड़कर विनिर्माण, निर्माण और सेवा समेत सभी क्षेत्रों का प्रदर्शन खराब रहा है। सबसे अधिक प्रभाव निर्माण उद्योग पर पड़ा है, जो पचास परसेंट से भी अधिक गिरा है। राहुल गांधी ने ट्विटर पर जीडीपी गिरने के बाद केंद्र की नीतियों को लेकर लिखा, देश की अर्थव्यवस्था की बर्बादी नोटबंदी से शुरू हुई थी, तब से सरकार ने एक के बाद एक गलत नीतियों की लाइन लगा दी। एन एस ओ के आंकड़ों के अनुसार जीडीपी में इससे पहले दो हज़ार उन्नीस बीस की इसी तिमाही में पाँच पॉइंट दो परसेंट की वृद्धि हुई थी। सरकार ने कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम के लिए पच्चीस मार्च से पूरे देश में लॉकडाउन लगाया था। इसका सीधा असर अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों पर पड़ा है। विनिर्माण क्षेत्र में सकल मूल्यवर्धन यानी जी वी ए में दो हज़ार बीस इक्कीस की पहली तिमाही में उनतालीस पॉइंट तीन परसेंट की गिरावट आई, जबकि एक साल पहले इसी तिमाही में इसमें तीन परसेंट की वृद्धि हुई थी। हालांकि कृषि क्षेत्र में इस दौरान तीन पॉइंट चार परसेंट की वृद्धि हुई है। एक साल पहले दो हज़ार उन्नीस बीस की पहली तिमाही में तीन परसेंट की वृद्धि हुई थी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। साथ ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए LokmatHindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक में देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।